जेहिन सौत्यों मैं चन्दन आपके अपने यूट्यूब चैनल फॉजी फूर सिकेनवी पर स्वागत करता हूँ सात्यों आसा करते हैं SSE GT 2022 का जिन भी अव्यरती एक्जाम दे दिये हैं ओ अच्छे से एक्जाम दिये होंगे और जिनका भी अभी एक्जाम आने वाला है उनके लिए all the best आसा करते हैं उनका भी एक्जाम अच्छा जाएगा सात्यों आज हम एक topic लेकर किया आया हूँ जो की नृत्य से है और इस से एक दो question एक्जाम में पूछे जा रहे हैं उसको मैं लेकर किया आया हूँ 10 और 11 इन दो दिनों में और आज 12 इन तीन दिनों में जो भी question पूछा जा रहा है मैं कोशिस कर रहा हूँ जो उस question को आप लोगों तक कोहँचाने का तो सबसे पहले start करते हैं तो भरत नाट्यम तमिलांडू ये तमिलांडू का है इसमें यामनी कृष्णमूर्ती रुक्मनी देवी जो की मंदिर से संबंदित मृणाली सारा भाई ये भरत नाट्यम में है ठीक है भरत नाट्यम के अंदर ये सारे ये जो भी है इनका नाम इ ये याद रख लिजेगा कुचीपुरी, आंदरप्रदेश, यामनी कृष्ण मूर्ती, राधा रेटी, थाल निरित और मठका निर्त उरीशी में माध्विम रिदल, केलू चलन महापात्रा, श्रयुक्त पनिगरही कथक कली, ये केरल से संबंदित है, कृष्ण कुहरी, कृष्ण नायर, आनंद सिव रामन, उसके बाद कथक, कथक यूपी से संबंदित है, पंडित बिर्जु महराज, जिनका हाली में निधन हुआ, उन्हें पदम विभूशन से सम्मानित किया गया, लक्षु महराज और सित जारा देवी, उसके बाद आ जाते है, मनीपूरी, जोपरी वहन, मोहनी अटम, कल्यानी अम्मा, हेमा मालिनी, स्री देवी, इन सभी को अच्छे तरह से आप कॉपी पे नोट डॉन कर लेजे, और जदी नोट डॉन नहीं करें, तो एक बार इस वीडियो को अच्छे तरह से देख लीजेगा, ये आपको बहुत ही फायदेमंद साबित होगा आपके अगले एक्जाम में, इसके बाद कुछ वादियन्त है, जिससे भी कोश्चन पूछा जा रहा है, सितार, पंडित रवी संकर, सितार, पंडित रवी संकर और बिलायत खां, तबला जाकीर हुशेन, लतीफ खां, अल्लरक्खा खां और किशन महराज, ये तबला वादियन्त, वाशुली, पन्नालाल घोष, हरी परशाद चोरशिया, सहनाई, बिश्मिल्ला खां, अली एहमद हुशेन, सरोद, अमजद अली खां, अली अकवर खां, वीना, एस बालचंदरन, उसके बाद ज़्यों से ज़्यादा कोश्चन तबला और सितार से, ये तीन-चार चीरों से ज़्यादा कोश्चन आ रहा है, तो इसको अच्छे तरह से देख लिजेगा, वाईली, डॉक्टर, एन्डाजन, ये जो मैं दो पेज में आपको बताया हूँ, ये बहुत ही इंपोर्टेंट है आपके आने वाले एक्जाम के लिए, तो आप अच्छे तरह से इसको जरूर पढ़ लेंगे, जिनका कल एक्जाम है, वो इस वीडियो को अच्छे तरह से देख लिजेगा, इसमें से एक कोश्चन दो आ रहा है, एक कोश्चन पका आपका हाथ में है, तो आप इसको अच